फिर से तो बनारस में कल नॉमिनेशन होना है प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी का तीसरी बार यहां से उम्मिद्वार के तौर पर वो परचा दाखिल करने वाले हैं बीजेपी की कैनिडेट होंगे संसदे चुना में उससे पहले आज मेगा रोडशो और रोडशो के बाद प्रधान मंत्री ने पूजा अर्चना की है शिव की नगरी में पीम मोधी की आज जैजा मोधी की धूम देखने को मिली है शिव की नगरी में और ये तस्वीरें आप देख रहे हैं उस वक्त की जब प्रधान मंत्री ने पूजा अर्चना की काशिव विश्वनात में मंदिर में उन्होंने रुद्रा भिशेक किया है और ये तब की तस्वीर है प्रधान मंत्री और उनके साथ सीम योगी आद्यतनाथ भी मौजूद है गर्बगरी में पूजारियों में प्रधान मंत्री की पूजा अर्चिना संपन करवाई威श्रनात की पूजा की प्रधानमंत्री ने रुध्राभि arm शेख किया ये तस्विरे इस वक्त आपके टीवी स्क्रीन पर पीय मोदी का रोट्शो के बात के कारेक्रम की ये तस्विरे हैं दान पात्र में दान भी किया प्रधान मंत्री ने सीम योगी आदितनात इस वक्त उनके साथ मौजूद थे और फिर पूरे कोरिडॉर में प्रधान मंत्री भ्रमण करते नजर आए वहां जो श्रुद्धालू आम श्रुद्धालू मौजूद थे उन सब का अभिवाधन भी स शोक किया और रोडशो के बाद काशे विश्वनात पहुंचे जहाँ पर पूजा अर्चना की रुद्रा भिशे किया दान पात्र में दान किया कल भी बर्यारस में मौजूद होंगे प्रधान मंत्री कल नॉमिनेशन फाइल करेंगे उससे पहले बीजेपी नेताओं के साथ एक मीटिंग होनी है और नॉमिनेशन जब फाइल करने पहुंचेंगे प्रधान मंत्री उनके साथ 12 राज्यों के मुख्य मंत्री होंगे लगबग 20 केंद्रिये मंत्री होंगे और एक शक्ति प्रधर्शन के साथ प्रधान मंत्री कल नॉमिनेशन फाइल करेंगे और फिर मह से जारखन के लिए रवाना हो जाएंगे यहां रुकेंगे एक छोटे से ब्रेक के लिए ब्रेक की बार में खब्रों का सिलसला नियूज एटेन पर जारी है